यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस के द्वारा लेखपाल का विज्ञापन जारी कर दिया गया है और इस समय विज्ञापन आप आयोग की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन शुल्क जमा करने की जो तिथि है, सात जनवरी से 28 जनवरी तक निर्धारित की गई है। आवेदन में संशोधन आप कर पाएँगे चार फरवरी तक। और याद रखिएगा कि अगर आपने पीईटी परीक्षा पास की है और आपको एक स्कोर कार्ड जारी किया गया है, उसी हालत में आप आवेदन के पात्र होंगे। यहाँ पर पहले से कोई भी परसेंटाइल या कट ऑफ डिसाइड नहीं किया गया है, सभी लोग आवेदन कर पाएँगे और इसके बाद फिर ये डिक्लेयर किया जाएगा कि कौन-कौन से लोग शॉर्टलिस्ट किए गए हैं मुख्य परीक्षा के लिए। और आप पूरी की पूरी जो प्रक्रिया है ये ऑनलाइन है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और आप आवेदन करते समय दो तरीके से आवेदन कर सकते हैं, व्यक्तिगत विवरण के साथ और दूसरा ओटीपी के माध्यम से। मतलब जब पीटी की परीक्षा आपने दी थी, जो मोबाइल नंबर आपने उसमें दिया था उस पर एक ओटीपी आएगी और उस ओटीपी को डालते ही आपका फॉर्म आपको दिखने लगेगा। कुछ चीज़ें आप संशोधित, संशोधित कर पाएंगे, कुछ चीज़ें आप संशोधित नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर व्यक्तिगत विवरण के साथ और ओटीपी के माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, फोटो और हस्ताक्षर के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि इस भाग में अभ्यर्थी द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 में यानी कि पीटी में जो फोटो आपने अपलोड किया था, फोटो हस्ताक्षर, वही यहाँ पर प्रदर्शित होंगे। अभ्यर्थी द्वारा इसमें कोई संशोधन अथवा परिवर्तन नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो फोटो और हस्ताक्षर तो वही रहेंगे जो आपने पहले अपलोड किए हुए हैं। और नीचे घोषणा रहेगी, डिक्लेरेशन रहेगा, उस पर भी आपको क्लिक करना होगा। फीस के बारे में बात की जा रही है कि अभ्यर्थी निर्धारित फीस शुल्क का भुगतान credit card, debit card, internet banking या एसबीआई के ई चालान के माध्यम से वेबसाइट पर दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए तत्काल कर सकते हैं। देखिए, एक बात आपको बता दें कि यहाँ पर सिर्फ आपसे आवेदन की ही फीस ली जा रही है जो कि पच्चीस रुपये है। ठीक है, और ये सभी अभ्यर्थियों को देना है, यहाँ पर कुछ अलग-अलग नहीं है। तो ऑनलाइन आवेदन करते समय आपको पच्चीस रुपये शुल्क देना है। आप किसी भी कैटेगरी से हों, जनरल है, ओबीसी है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या फिर विकलांगजन। इसके बाद आपको जब शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ध्यान दीजिएगा, मुख्य परीक्षा के लिए यहाँ पर एक कॉलम देखिए कि जब आपको मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा फीस या शुल्क का भुगतान केवल मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा ही अलग से किया जाएगा। यानी कि जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे कि हाँ आपको मुख्य परीक्षा में बैठना है, क्योंकि अभी तो सभी आवेदन कर सकते हैं जो लोग पीटी की परीक्षा दिए हैं, लेकिन कितने गुना लोगों को, पद की संख्या के कितने गुना लोगों को बुलाया जाएगा मुख्य परीक्षा में, तो उतने गुना लोगों में अगर आपका नाम रहेगा तब आपको कहा जाएगा कि अब आप मुख्य परीक्षा की फीस जमा कर दें। मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा फीस शुल्क जैसा कि आयोग या शासन द्वारा निर्धारित किया जाएगा, उसका भुगतान आपको प्रवेश पत्र डाउनलोड करने से पूर्व करना होगा।
तो इस बात को ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा। और जब आप आवेदन करें तो अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि वो अपना आवेदन पत्र अंतिम रूप से सबमिट करने के उपरांत उस एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट जो है उसको लेकर रख लें, ठीक है। तो प्रिंट आउट एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एप्लीकेंट डैशबोर्ड पर जाकर पीटी रजिस्ट्रेशन के माध्यम से लॉगिन करके अवश्य प्राप्त कर लें। अभ्यर्थियों की अभिलेखों की समीक्षा, यानी कि जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपको ये फॉर्म वहाँ पर दिखाना होगा। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए। यदि अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित फीस या शुल्क का भुगतान किया जा चुका है और अभ्यर्थी अपने आवेदन का प्रिंट आउट नहीं निकाल पा रहा है तो अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट के होम पेज पर जाकर अप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए link update your transaction ID by double verification पर क्लिक करके विज्ञापन की अंतिम तिथि तक प्रिंट कर, कर सकता है। तो यहाँ पर आपको प्रिंट आउट लेना बहुत ही आवश्यक है और उसको आप रखिएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको ये चीज़ें प्रस्तुत करनी होंगी। आवेदन पत्र में संशोधन के बारे में बात की जा रही है कि अभ्यर्थी आवेदन फीस शुल्क जमा करने के उपरांत ही अपने आवेदन पत्र में संशोधन कर सकता है। इसके लिए अभ्यर्थी वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ पर एप्लीकेंट सेगमेंट के अंतर्गत दिए गए एप्लीकेंट डैशबोर्ड पर जाकर पीईटी रजिस्ट्रेशन के माध्यम से लॉगिन करेगा। लॉगिन करने के उपरांत अभ्यर्थी संबंधित विज्ञापन के सामने प्रदर्शित मॉडिफाई एप्लीकेशन बटन पर क्लिक करके उसके बाद जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है या ईमेल है, एक ओटीपी आएगी, उसके माध्यम से आप लॉगिन कर पाएंगे। देन आफ्टर आप संशोधित कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर अभ्यर्थी को आवेदन में किसी अन्य विवरण को संशोधित करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। केवल नाम में वर्तनी की गलती, पिता के नाम में वर्तनी की गलती, पत्राचार का पता और अन्य व्यक्तिगत विवरण जैसे कि ई डब्ल्यू एस, क्षैतिज आरक्षण की स्थिति, जात की श्रेणी, लिंग, आवेदन में अनिवार्य या अधिमानी अर्हता संबंधी दर्ज किया गया विवरण, बस इतना ही आप इसमें करेक्शन कर पाएंगे। पदों के विवरण के बारे में बात करें तो पद जो थे वो कुल मिला के आठ हज़ार पचासी पद होंगे यहाँ पर, ठीक है, आठ हज़ार पचासी पद। तो यहाँ पर देखिए अनारक्षित में तीन हज़ार दो सौ इकहत्तर पद हैं, अनुसूचित जाति के लिए सोलह सौ नब्बे, अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ बावन, ओबीसी के लिए इक्कीस सौ चौहत्तर और आर्थिक रूप से कमजोर के लिए सात सौ अट्ठानवे पद हैं। कुल पदों की संख्या कितनी है? आठ हज़ार पचासी है। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी है वो मात्र इंटरमीडिएट पास आउट है, ठीक है। तो बहुत ही शॉर्ट में मैं आपको हर बात बता रहा हूँ। आवेदन के समय अगर कुछ बिंदु आपको परेशान करते हैं तो आप नीचे पूछिएगा कमेंट करके, मैं उसको क्लियर कर दूंगा। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर मांगी गई हैं। बहुत ही शॉर्ट में नोटिफिकेशन मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। तो इसके अलावा अगर देखें तो नीचे चलेंगे और जो मुख्य मुख्य बातें हैं उसको हम लोग देखते रहेंगे। अनिवार्य शैक्षिक अर्हता की बात हो रही है यहाँ पर, तो इंटरमीडिएट अगर आप पास आउट हैं, ठीक है, तो बस आप आवेदन कर पाएंगे। ट्रिपल सी नहीं मांगा गया है। अधिमानी अर्हता में अगर एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तब, या प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक आपने सेवा की है तो आपको जो वेटेज यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। आयु सीमा जो है वो एक जुलाई को 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसी अन्य श्रेणी के जो सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित की जाए अभ्यर्थियों की दशा में उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी यहाँ पर निर्दिष्ट की जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग तीन से पाँच साल की छूट भी मिलती है, अन्य वर्ग को और भी छूट मिलती है, जैसे कि जो विकलांग जनों को पंद्रह वर्ष तक की छूट मिलती है। पूरी चीज़ आप यहाँ पर देख लीजिएगा आवेदन से पहले, ठीक है, उसके बाद ही आवेदन कीजिएगा। आरक्षण जो मिलेगा वो तो रहेगा ही, आरक्षण अनुमान्य रहेगा। उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जाति, उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्गों और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को उत्तर प्रदेश सरकार के अद्यावधिक विद्यमान शासनादेशों विभाग से प्राप्त अध्याचन के अनुसार आरक्षण अनुमन्य रहेगा। और आरक्षण या आयु सीमा में छूट का लाभ पाने वाले अभ्यर्थी संबंधित आरक्षित श्रेणी के समर्थन में इस विस्तृत विज्ञापन के परिशिष्ट में उपलब्ध निर्धारित प्रारूप पर सक्षम अधिकारी द्वारा जारी जाति प्रमाण पत्र, आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्र जो आवेदन की तिथि तक अथवा विज्ञापन की अंतिम तिथि तक जारी किया गया हो, अवश्य प्राप्त कर लें। तो यहाँ पर आपको जो आरक्षण लेना है अगर, तो इसी विज्ञापन में नीचे मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसी प्रारूप पर आपको जो है बनवाना पड़ेगा अपना आरक्षण के लिए सर्टिफिकेट। चयन का आधार लिखित परीक्षा होगी, इंटरव्यू नहीं होगा। और ये रहा पूरा कार्यक्रम। लिखित परीक्षा एक ही पाली में होगी। प्रश्नों की कुल संख्या सौ होगी, समय अवधि दो घंटे की होगी। परीक्षा के लिए जो प्रश्न होंगे वो वस्तुनिष्ठ होंगे। सामान्य हिंदी, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम्य समाज और विकास, ये चार टॉपिक रहेंगे। सभी चार टॉपिक से पच्चीस पच्चीस प्रश्न होंगे। दो घंटे में आपको यहाँ पर सौ प्रश्नों के उत्तर देने होंगे और नेगेटिव मार्किंग रहेगी एक चौथाई, ये भी ध्यान दीजिएगा। पाठ्यक्रम यहाँ पर दिया गया है, सामान्य हिंदी, गणित और सामान्य ज्ञान, ग्राम्य समाज और विकास। और लिखित परीक्षा के संबंध में विशेष नोट, तो नीचे आप जाएंगे तो जो मैंने आपको बताया था कि अगर आरक्षण का लाभ आपको लेना है तब ऐसी स्थिति में ये सर्टिफिकेट्स दिए गए हैं, जैसे कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए, तो इसको आप लोग इसी फॉर्मेट पर बनवा लीजिएगा, ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। तो दोस्तों ये पूरा नोटिफिकेशन आपको हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर भी मिल जाएगा, official website U P triple S C dot G O V dot in पर भी मिल जाएगा। आवेदन सात जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ और सारी बातें आपके सामने बिल्कुल स्पष्ट हैं। लेखपाल भर्ती के लिए तैयारी अब आप लोग स्टार्ट कर दीजिए और जितनी भी क्लासेस संभव हो सकेंगी सारी क्लासेज आपको इस चैनल पर उपलब्ध करवाई जाएंगी। पूरी की पूरी तैयारी करवाने की पूरी कोशिश रहेगी हमारी। सबसे पहले हम ग्राम समाज को ही यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। इसकी पहली क्लास कल से आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Please do like and share, अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।